जय हिंद प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार भारतवर्ष Classes में। तो प्यारे बच्चों, आज हम मेरा विद्यालय पर निबंध लिखना सीखेंगे। प्यारे बच्चों, यह एक ऐसा टॉपिक है जो हर एक क्लास में आप सभी को इस पे निबंध लिखने को आता है और ज़्यादा नहीं, मात्र आपको यहाँ पे 10 लाइन इसके बारे में ज़रूर याद रखनी है ताकि आप इसके बारे में अच्छे से लिख सको। तो प्यारे बच्चों, हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि मेरा विद्यालय पर किस प्रकार निबंध लिखा जाता है और आप अपने विद्यालय के बारे में कैसे लिखोगे उसके बारे में भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो जल्दी से इस वीडियो को आप सभी लाइक कर दीजिए, अपने अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। यदि आपने अभी तक भारतवर्ष Classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए बच्चे, बताते हैं कि आपको किस प्रकार लिखना है। सबसे पहले आप अपने विद्यालय का नाम लिखोगे। तो लिखना है, आप जिस भी विद्यालय में पढ़ते हो आपको अपने विद्यालय का नाम अपनी कॉपी में लिख लेना है। उसके बाद आप लिखोगे मेरे विद्यालय का नाम। यहाँ पे अपने विद्यालय का पूरा नाम लिख दीजिएगा। हो सकता है आपका विद्यालय देवघर में हो, दुमका में हो, पाकुड़ में हो, बोकारो में हो, जहाँ भी हो उस पूरे विद्यालय का नाम लिख दीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा है जैसे मध्य विद्यालय, यहाँ पे मैंने स्थान का नाम नहीं लिखना है, आपको अपने विद्यालय के साथ अपना स्थान का भी नाम लिखना है। तो पहले लाइन में आप सभी अपने विद्यालय का नाम लिखोगे। देखिए बच्चा, मैं सिर्फ ये नहीं कर रहा हूँ कि आप सिर्फ वीडियो देखो, जो चीज़ दिखाई जा रही है उसी को देख करके उतार दो, ऐसे में आप कुछ नहीं सीखोगे बच्चा। तो मेरा उद्देश्य यह है कि आपको मैं सिखाऊं कि लिखना किस प्रकार है। तो पहला लाइन आपने नाम लिख लिया। दूसरे में आपको लिखना है कि आपके विद्यालय में पढ़ाई कितने क्लास से लेकर कितने क्लास तक होती है। जैसे मैंने उदाहरण के लिए लिखा है मेरे, यहाँ पे मेरा होगा, मेरे विद्यालय में कक्षा 1 से लेकर कक्षा 8 तक की पढ़ाई होती है। यदि आपका विद्यालय प्राथमिक स्तर का होगा तो वहाँ पे कक्षा 1 से लेकर कक्षा 5 तक की ही पढ़ाई होगी। यदि माध्यमिक स्तर का होगा तो कक्षा 8 तक होगी और उच्च स्तर का हो तो कक्षा 12 तक की भी हो सकती है। तो आप इसके अनुसार लिखिएगा, ठीक है। मैंने यहाँ पे उदाहरण के स्वरूप लिखा है, मेरे विद्यालय में कक्षा 1 से लेकर कक्षा 8 तक की पढ़ाई होती है। तीसरा लिखना है, मेरा विद्यालय बहुत बड़ा है। अब विद्यालय है तो विद्यालय में छात्र छात्राएं होंगे तो विद्यालय बड़ा है। अगला लाइन आपको लिखना है कमरे। आपके विद्यालय में अलग अलग विद्यालयों में अलग अलग कमरे होते हैं। मैंने उदाहरण के स्वरूप लिखा है मेरे विद्यालय में 20 कमरे हैं। आप अपने विद्यालय में काउंट करके यहाँ पे कमरों की संख्या लिखिएगा। हो सकता है आपके विद्यालय में 10 कमरे हो, 5 कमरे हो, 3 कमरे हो, या हो सकता है 20 से भी अधिक हो। तो आप यहाँ पे कमरे के अनुसार यहाँ पे इसकी गिनती लिखिएगा।
पांचवा प्रश्न यहाँ पे पांचवा लाइन आप लिखिएगा, मेरे विद्यालय में लगभग 500 छात्र छात्राएं हैं। ये संख्या थोड़ी आप ज़्यादा भी लिख सकते हो या फिर कम भी लिख सकते हो, अपने विद्यालय के स्वरूप आप अपने छात्र छात्राओं की गिनती को लिखिएगा। और अगला है, मेरे विद्यालय में 25 शिक्षक और शिक्षिकाएं हैं। आपके विद्यालय में कितने शिक्षक शिक्षिकाएं हैं, यहाँ पे आपको उनकी संख्या लिख देनी है। बाकी पूरा लाइन आपको सेम टू सेम लिखना है, ठीक है। सातवां लाइन लिखेंगे, मेरे विद्यालय में एक बड़ा सा खेल का मैदान है। आठवां लाइन लिखेंगे, मेरे विद्यालय की कक्षाएं रोशनदान और हवादार है। ये तो सभी लिख सकते हैं, है ना, इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं। इसी लाइन को आप लिखिएगा, मेरे विद्यालय की जो कक्षाएं हैं वो रोशनदान, रोशनदान का अर्थ क्या है कि उसमें अच्छी से लाइट आता है। हवादार का अर्थ यह है कि उसमें खिड़कियां हैं जिससे हवा आराम से आता है। तो ये तो लिख लीजिएगा। नौवां लिखेंगे, मेरे विद्यालय में सभी शिक्षक बहुत ही अच्छे हैं। हाँ, ये लाइन सभी को लिखना है, चूँकि शिक्षक और शिक्षिकाएं सभी के विद्यालय में अच्छे होते हैं, चूँकि वे प्यारे प्यारे बच्चों को पढ़ाते हैं और अच्छे से समझा समझा कर पढ़ाते हैं, ठीक है। तो ये लाइन भी लिखिएगा। और 10वां लाइन लिखिएगा, मेरे विद्यालय बहुत ही अच्छा विद्यालय है। मेरा विद्यालय बहुत ही अच्छा विद्यालय है, ये अंतिम लाइन लिख लेना है, ठीक है बच्चा। तो यह था विद्यालय पर निबंध। इस वीडियो में हमने सीखा कि विद्यालय पर निबंध कैसे लिखें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और इसी प्रकार के निबंध आपको यहाँ पे मिलते रहेंगे, तो इसके लिए आप सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you बच्चा।